जेडीयू के इकलौते नेता नीतीश कुमार हैं, जिनके पास वोट बैंक है। नीतीश कुमार आने वाले दिनों में कई ऐसे प्रयोग करने वाले हैं, बहुत कुछ ऐसा जनता को देने वाले हैं। अंदर खाने से जो मुझे रिपोर्ट मिली है, जिससे कि वो अपनी खोई हुई सियासी जमीन वापस पा सकें। अभी मैं आपको बता दूं कि नियोजित शिक्षकों को रेगुलराइज करना, मतलब चार लाख शिक्षक को रेगुलराइज करने का मतलब आप समझ लीजिए कि कितने लाख वोटों को वो अपने पक्ष में करने वाले हैं। इतना ही नहीं, फोर्थ ग्रेड एम्प्लॉयज के बीच में भी वो बहुत कुछ बांटने वाले हैं। जो वहां सरकारी कर्मचारी हैं उनके लिए बहुत कुछ रियायत देने वाले हैं। अंदर खाने ऐसी बहुत सारी चर्चा चल रही है। और सबसे बड़ा ट्रंप कार्ड नीतीश कुमार का जातीय जनगणना है, जिसका काम उन्होंने पूरा कर लिया। अब सवाल ये उठता है कि वो कैबिनेट में इसको कब रखते हैं, कैबिनेट से मंजूरी कब मिलती है, उसको वो किस तरीके से एग्जीक्यूट करते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। क्योंकि ये नहीं भूलना चाहिए मैत्री कि बिहार हमेशा से राजनीति का प्रयोगशाला रहा है। विपक्षी एकता की भी जब बात हुई तो इसके सूत्रधार नीतीश कुमार ही थे और वो जगह बिहार ही था जहां से ये काम शुरू किया गया। अब सवाल उठता है कि ये जो तमाम कवायद है उसके जरिए क्या नीतीश कुमार वाकई एनडीए को 2015 का हश्र दिखाएंगे, जो 2015 में जिस तरीके से नरेंद्र मोदी का विजय रथ को रोकने में उन्होंने कामयाबी हासिल की थी लालू प्रसाद के साथ, क्या इस बार वो ऐसा कर पाने में सफल होंगे? क्योंकि ये भी नहीं भूलना चाहिए कि नरेंद्र मोदी भी बड़े नेता हैं, देश में उनकी लोकप्रियता है, ओबीसी का भी उनको बड़ा चेहरा माना जाता है, हिंदू वो हिंदू हृदय सम्राट भी लोग उन्हें कहते हैं। और ख़ास तौर पर जब राम मंदिर भव्य रूप से बनेगा और उसके कुछ समय बाद चुनाव होगा तो जनता उनको कहाँ बिठाती है, सिर आंखों पर बिठाती है या नकारती है या नीतीश कुमार को पसंद करती है। ऐसा दिलचस्प लड़ाई जिसको आप कह सकते हैं जबरदस्त लड़ाई जो, जो आप देखेंगे वहाँ की सियासत में, वो आपको देखने को मिलेगा। भले ही उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं, वहाँ भी लड़ाई जोरदार होगी, लेकिन बिहार में आपको बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स मिलेंगे, क्योंकि कई ऐसे क्षत्रप हैं जिनके पास उनका आधार है, जो उन जिनके साथ जाते हैं लड़ाई को निर्णायक बना देते हैं। इसलिए बड़ा सवाल ये उठता है कि वो तमाम क्षत्रप अगर सही में अपने आधारों को, जनाधारों को समेटने में कामयाब होते हैं तो जो सियासी गणित बनता है वो किसके पक्ष में जाएगा, वो देखना दिलचस्प होगा। कि क्योंकि बिहार की 40 लोकसभा सीटें सरकार बनाने में निर्णायक साबित होंगी। और ये जो पार्टी है नीतीश कुमार, जो आज की मीटिंग में जिस तरीके का उन्होंने बयान दिया, उससे एक बात तो साफ निकल करके आता है कि 40 सीटों पर अगर वो एनडीए को रोकने में सफल हो पाते हैं बहुत हद तक, तो जाहिर तौर पर एनडीए के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। लेकिन क्या ये नीतीश कुमार इस तरह से सफल हो पाएंगे? क्या नीतीश कुमार के कुनबे में मतभेद होगा? और अगर मतभेद है तो तो चलेगा, पर अगर ये मतभेद मनभेद में कन्वर्ट हो चुका है तो क्या वो अपने सियासी मुकाम को हासिल कर पाएंगे? ऐसे कई सवाल हैं जिनके जवाब हम लोग तलाशते रहेंगे।